हलो गाइस कैसे हो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर तो आज हम बनाने वाले हैं आलू और मटर का पराथा यह मेरे पास तीन उबले आलू है और यह मेरे पास उबली हुई मटर है तो अब आलू और मटर का हम मसालों के साथ में पे लो ड्वाई आपे हमारा ओयल गरम हो चुका है हम यह पर डालने वाले हैं अजवाइन थोड़ा सा जीरा थोड़ा सा ही और गैस हमें रखनी है बिल्कुल सिम लो फ्लेम पर रखनी है थोड़ा सा दनिया अपर मसाले भी डाल देते हैं जिसे मसाले हमारे कच्छे ना रहके यह मेरे बॉइल पटेटो साथ ही साथ ही यहां पे डालेंगे अपनी बॉइल करेंगी मटर और थोड़ा सा नमक वाद अधुसाओ देखें यहां पे मेरा यह मिक्सचर रेडी हो चुका है आलू मटर का मिक्सचर मैंने मसालों के साथ में आपको दिखाया कैसे रेडी हो चुका है अब हम इसे अपने बनाएंगे प्राउंटे अब यह हमारा मिक्सचर जैसे जैसे ठंडा होएगा हमें ऐसे देखें छुट छुटी बॉल्स बनाके अलब रखने है कि देखें यहां पर मैंने आता लिया है आटे की हमें ऐसे करके गोली बनाने गोल कटोरी बनाने है कि हमारी कटोरी बन चुकी है अब हम इसमें एक बॉल रखेंगे और इसको अच्छे से बंद करेंगे कि देखें हमारे यहां पीए लोई बनके रैडी है अब बस ऐसी हमें और लोई अपनी रैडी करनी है और इसको हलक असा आठ डालके हलक असा प्रैस करके और हलके हलके हातों से इसको बेलना है देखे देखे यह मेरा प्राटा बिल चुका है आप इसकी ठिकने इस देख सकते हो कितनी बारिक रखी है मैंने और कहीं से भी मेरे आलू नहीं निकले हाँ थोड़ा हलका हलका निकल गए लेकिन इतने भी निकले कि यह चिपक रहे हो आप अब स्लैप भी देख सकते है बिल्कुल चलीन है अब हम इसको यहां पर सेखने वाले अब बस हमें यहां पर अपने प्रांटे पर ओल लगा के अच्छे से इसको सेखना है और हमारा अलू मटर का नाश्ता रडी है आप इसको बच्चों को स्कूल में दीजिए घर पे नाश्ते में बनाईये सबको खिलाईये और मैं कह सकती हूँ कि हाँ यह सबको पसंद आएगा नमक मिर्च आप अपने स्वाध अनुसार रखिएगा आपके घर में ज्यादा चटपटा खाते हैं तो चटपटा रखिए और हल्के मसाले खाते हैं तो कम रखिए तो आपको मेरी यह र करिविकेशन मिलती रहे साथी साथ वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए बाई टड़ा स्यो सून फो नेक्स वीडियो